हेलो दोस्तो जब भी हमारे structure में honeycomb आते तो हमारे पास options रहता है जो कि वो structure dismantle करके recast करना ये second option है pressure grouting करना अगर structure में honeycomb जाता है तो हम यहाँ पे pressure grouting करने वाले तो जब भी pressure grouting करेंगे तो उसको drill करके जो भी needle हम अंदर डालेंगे तो वहाँ से अगर grouting करेंगे तो जो honeycomb ह है वहाँ से ground फिर से बाहर आ जाएगा तो उसको आवएर करने के लिए हम अभी यहाँ पर फॉस रॉक कंपनी का रेंडर रॉक प्लग करके जो भी product है वो यूज करने वाले तो रेंडर रॉक प्लग क्या करता है सिमेंट जैसे काम करता है मगर तेंपररी यूज के लिए औ हमको अगर काम करना है आज ही तो हम आज ही रेंडर रॉक प्लग यूज करके हमारा pressure ground कर सकते तो कैसे करेंगे वह आगे हम देखेंगे तो इसमें जो भी रेंडर रॉक प्लग है वो पावडर फॉर्म में रहता है उसमें एडिमिक्टिचर जो है वो पानी मिलाना है और पा जो भी प्रेशर ग्राउटिंग करने वाले वो आगले वीडियो में हम देखेंगे ठैक्यू दूस्तों अलो